हेलो स्टुडेंट्स, गुड मॉर्निंग, वेलकम तो ए लर्निंग क्लास, स्टुडेंट्स, एस आपकी ओनलाइन क्लासिस स्टार्ट कर दी हैं, हम ओनलाइन क्लासिस में सबसे पहले जो आपका दिसंबर का एक्जाम हुआ था, उसे सॉल्व करेंगे, फर्स्ट कोशन इस चूज दा करेक्ट ऑप्शन, हमें इसमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना था, जो टिक मार्क वाले कोशन होते हैं, वो सबसे पहला कोशन है, टिक दा करेक्ट प्लेस वैल्यू ओफ नाइन फ्रॉम एट नाइन सेवन फाइफ फॉर, इसमें हमें 9 कि प्लेस वैल्यू निकालनी थी और उस पर टिक करना था, तो हम क्या करतें पहले, जो हमें कोशन दिया वुआ है, उसमें हम 9 की ही प्लेस वैल्यू निकाल लेंगे, जैसे मैं यहाँ पर सैड में निकालके दिखा रही हूं, एट, नैन, सेवन, 15, 4, तो हम इस हमारी जो 9 की place value आनी थी वो क्या आनी थी 9,000 देखते हैं इसमें हमारा कौन सा first number पे 9,000 है इतमें हमारा ये first वाला option है वो right है ऐसे ही हमारा next question है 73,420 plus 300 plus 209 is equal to कहता है इन तीनों को plus करेंगे तो इसके बराबर क्या आएगा तो हमें क्या करना था इन तीनों को आपस में plus कर देना था यहां पे हम plus करेंगे 73,420 तो मैंने आपको पहले भी बता रखा है digit जो हम लिखते हैं वो कहां से start करते हैं पीछे से तो 003 ऐसे ही यहां पे करेंगे 902 अब हम इसको simple सा add कर देंगे 92937 तो हमारा क्या आया 73,929 देखिए इसमें कौन सा option है A, B, C या D, D देखो बिल्कुल match हो रहा है 73,929 तो हमारा यह वाला answer बिल्कुल ठेक होना था इस पे हम टिक कर दे थे, next question है choose the full form of HCF, HCF की हमें full form बतानी थी, HCF की full form क्या होती है H means highest, C means common, F means factor, तो क्या हो जाता highest common factor, देखिए कहां लिखा है highest common factor A में, highest common factor, तो first वाला था जो हो हमारा सही हो जाता Next है हमारा tick the correct one, हमें किसी एक पर correct करना था, तो हम देखेंगे देखो triple X क्या होता है, 30, यही हमारा right है, ओकी, आगे भी देख लेते हैं, X minus, X, 1, X So X क्या हो जाता है, हमारा 10, और IX क्या हो जाता है, 9, यह क्या बनता है हमारा 19, तो यहां क्या लिखा है, 10, यह तो नहीं है correct, फिर L मिन्स क्या होता है, 50 ठीक है यह 40 है यह भी रॉंग है आगे दिया हुआ है हमें वी आई एक्स इसका तो कोई मीनिंग ही नहीं होता गलत है यह ठीक है y means 5 और i x means 9 ठीक है तो यह हमारा यहाँ पे दिया है 45 तो इसका तो होना ही नहीं था ये भी wrong ये भी wrong और ये भी wrong तो हमारा correct कौन सा होगा first वाला अब हमारे पास क्या है next question which option is equal to 24,750 multiply 0 ठीक है हम अगर इस digit को 0 से multiply कर दे तो क्या option आएगा मैंने आपको पहले भी बता रखा है जब हम किसी भी digit को चाहे वो कितनी भी बड़ी digit क्यों ना हो अगर हम उसे 0 से multiply करते हैं तो answer क्या हो जाता है 0 तो इसका कौन सा option हो जाना था 4 वाला तो हम 4 वाले पे टिक कर देते next हमारा पास क्या है fill in the blanks हमें fill in the blanks solve करने थे पहला क्या है 56,202 प्लस 0 56,202 में 0 को add करेंगे तो हमारा क्या आएगा देखो हम 56,202 में 0 add करना है तो देखो 2 में अगर हम 0 add करेंगे तो क्या आएगा 2 का 2 फिस 0 2,6,5 वही की वही डिजट आ जानी थी तो हम यहाँ पे वही डिजट लिख देंगे next हमारे पास क्या था इन दोनों को हमें equal करना था left hand side is equal to right hand side ठीक है जो left hand side में है वही right hand side में भी होना चाहिए तो देखते हैं सबसे पहले क्या है 32,459 इधर है और इधर भी है फिर next हमारे पास blank है और उसके बाद next क्या है मेरे पास 1326 1326 अब देखते हैं यह जो डिजट है वो यहाँ पर है नहीं यहाँ पर नहीं है तो मैं इसको उठा के यहाँ पर फिल कर देती हूँ ठीक है अब देखो right hand side तो हो गई हमारी तीनो blank बर गए अब इसमें से इसको चेक कर लेते हैं अब देखो यहाँ पर क्या नहीं है 114 तो यहाँ पर क्या आ जाता 114 देखो दोनों side equal हो गई left hand side is equal to right hand side ओके इस तरीके से हम इन questions को solve कर लेते हैं आगे हमारे पास वही जो अभी पहले उपर question था 28,344 को 0 से multiply करेंगे तो answer क्या आएगा 0 next है हमारे पास 3000 को 10 से divide करना है तो मैंने आपको 10 से divide करना अच्छी तरीके से सिखा रखा है ऐसे हम divide कर सकते हैं क्या है 10 से 10 cancel तो हमारे पास क्या आ जाएगा 300 क्या आता है हमारे पास फिफ्ट कोश्चन में 27,434 minus 1,943 तो इसको हमें इसमें से minus करना था हम यहाँ पर digit लिग देते पीछे से digit right करते हैं हमेशा चलो ठीक है 4 में से 3 गया 1 अब देखो 3 में से 4 नहीं जा सकता तो हम क्या करेंगे 1 बोरो लेंगे 13 13 में से 4 को minus करेंगे ठीक है 4 को minus कर देंगे 13 कहां तक count होएगा यहां तक तो इसमें से 4 minus कर देंगे 1,2,3,4 बाकि जो नंबर है उसे count कर लेते हैं 1,2,3,4,5,6,7,8,9 तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे 9 ठीक है अब जब हम यहाँ से हमने 1 बोरो ले लिया तो हमारे पास क्या बचा यहाँ पर 3 अब देखेंगे 3 में से 9 तो नहीं जा सकते फिर हम बोरो लेंगे 13 13 में से 9 को less करेंगे तो हमारा क्या बच जाएगा 4 अब हमारे पास यहाँ क्या बच जाएगा 6, 6 में से 1 गया 5 और 2 का 2 हमारे पास क्या आ जाएगा 25,491 ओके नेक्स्ट देखेंगे add the following हमें इन्हें add करना था यह क्या है हमारे fractions बहुत easy थी सबसे पहले हमें क्या करना था 2 और 4 का LCM लेना था तो हम यहाँ पे 2 और 4 का LCM ले लेते हैं 2 से 2 बन जाए 2 2 तो जा 4 फिर 2 से 1 का 1 रहेगा 2 बन जाए 2 दोनों को multiply करेंगे क्या आएगा 4 इसका LCM क्या आ जाना था हमारे पास 4 ठीक है 2 की table में 4 कितने times पर आता है 2 तो इसको हम 2 से multiply कर देते 2 तो जा 4 प्लस का plus फिर देखते 4 की table में 4 कितने times पर आता है 1 तो इसको हम 1 से multiply कर देते 7 बन जा 7 अब हम इसको क्या करेंगे add 4 प्लस 7 11 11 अपोन में 4 ये हमारा answer था ठीक है ऐसे ही हम next question में क्या करेंगे सबसे पहले LCM लेंगे देखो तीनों same है 8, 8, 8 तो इसका जब हम LCM लेंगे तो क्या आएगा 8 ही आएगा तो 8 की table में 8 कितने times पर आता है 1 तो इसको 1 से multiply कर देंगे क्या आजाएगा 1 फिर देखेंगे 8 की table में 8 कितने times पर आता है 1 इसको भी 1 से multiply करेंगे क्या आएगा 3 फिर 8 की table में 8 कितने times पर आता है 1 और 5 को 1 से multiply करेंगे क्या आएगा 5 इन दोनों तीनों को add कर देंगे 3 प्लस 1 4, 4 प्लस 5 9, 9 अपॉन में 8 यह इसका answer हो जाना था very easy next question हमें क्या दिया है write the following number according to the Indian system हमें numbers write करना है किसके according लिखा हुआ है Indian system के according ठीक है words counting लिखनी थी तो पहला question क्या था हमारा हम सबसे पहले क्या करते हैं इसके नीचे place value write कर लेते हैं once, tens, hundred thousand, ten thousand lakh अब जैसे जैसे place value write की है वैसा हम इसको solve कर देते हैं 3 के नीचे क्या है lakh तो हम क्या लिख देंगे three lakh आगे thirty five thousand thirty five thousand आगे क्या लिखेंगे eight hundred ninety four ऐसे ही next question कर लेते सबसे पहले भाई place value write करनी थी once tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh ठीक है तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे twenty five lakh twenty five lakh फिर forty three thousand nine hundred forty okay students next question था हमारा circle the even number तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि even number क्या होते है even number क्या होते है जो digit हमारी two से divide हो जाती है वो number हमारे even number होते है अब two से कौन कौन से digit divide होती है ये भी मैंने आपको बता रखता है जिनके last में zero two four six eight होता है वो number हमारे two से divide हो जाते है अब देखती है इसमे देखो last में क्या है zero it means हो जाएगी तो हम इस पे circle कर देते है next क्या है nine three four nine नहीं होगी फिर आगे क्या है last में three three इसमें three नहीं है नहीं होगी इसमें क्या है eight देखो eight है इसमें ये हो जाएगी अगला क्या है last में two ये भी हो जाएगी अगला क्या है last में nine नहीं होगी अगला क्या है last में nine नहीं होगी next क्या है zero ये हो जाएगी ठीके students ऐसे ही अगला question है देखो 9 है नहीं होगी 4 है हो जाएगी फिर next 3 है नहीं होगी next देखो क्या है 4 हो जाएगी फिर next क्या है 8 ये भी हो जाएगी ठीके अगला क्या है हमारे पास simplify हमें इसको simplify करना था बहुत easy था ये सबसे पहले इस दोलों digit को क्या करते add फिर उसके बाद जो digit उसमें से इसको minus कर देना था यहाँ पर देखेंगे हम 24,594 में क्या add करना था 2430 तो देखो 0,3,4,2 इसको add कर देंगे 4,9,3,12,5,4,9 और 1,10 यहाँ पर 4 प्लस 2,6 और 1,7 और 2 कर 2 add करके क्या आना था यह अब हमें इसमें से क्या कर देते इसमें से इसको minus कर देते 2009 को minus करेंगे 4 में से 9 नहीं जा सकते 14,14 में से 9 गया 5 यहाँ कितना बचा होगा 1 का 1,1 में 0 गया 1,0,7 में 2 गया 5 और 2 का 2 तो हमारा answer क्या आ जाना था 25,015 next question ऐसा ही था same to same simplify का इन दोनों को plus करना था और फिर इसको इसमें से minus कर देना था तो हम इसको plus कर लेते यहाँ पर कितना आ जाता यह हमारा plus कर के आना था फिर इसमें से इसको हम minus कर देते तो यहाँ पर हम minus कर के देखेंगे 0, 2 में से 5 गया, 2 में से 5 नहीं जा सकते तो हम बोरो लेंगे, 12, 12 में से 5 गया, 7 यहां क्या बचेगा हमारे पास 2, 2 में से 2 गया, 0 और 1 तो हमारा आंसर क्या आना था, 1070 अगला पोशन था, what should be added in 56,580 to get 60,000 आधे बच्चे इस add को देखकर इसको add कर जाते हैं मैंने आपको कितनी बार बता रहे है, what should be added हमें इस digit में क्या add कर देना चाहिए कि 60,000 प्राप्त हो जाए अब जैसे मैं simple से एक कोशन बताती हूँ कि मैंने पूछा कि बताओ 4 में मैं कितने add कर दूँ कि मेरे पास 6 हो जाए तो आप simple से बहुत अच्छे से अंसर देते हो मैं 2 को add कर देजिए अब यह 2 आया है, वो आया कहां से है यह भी तो पता हो तो हम 2 कहां से लाते हैं इस 6 में से 4 को minus करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है 2 तो हम दोनों को plus करेंगे क्या है हमारे पास 6 ऐसे ही हमारे पास यह है कि 56,580 में मैं क्या add कर दूँ कि मेरे पास 60,000 प्राप्त हो जाए ठीक है, तो हम क्या करेंगे 60,000 में से इसको माइनस कर देंगे माइनस करेंगे 0 का 0, 0 में से 8 नहीं जा सकते, यहाँ से बोरो लेंगे अब ये भी 0, ये भी 0 कोई बात नहीं, इथर से बोरो लेंगे जिब यहां से वन बोरो लेंगे तो यहां क्या होगा 10 लेकिन जरुवत तो इसे है जब यहां इसे बोरो देगा तो यहां क्या होगा 10 और यहां क्या हो जाएगा 9 ठीक है फिर लेकिन जरुवत किसे है इसे फिर यह इसको बोरो देगा यहां होगा 9 और यहां क्या हो जाएगा 10 10 में से 8 गया 2 ठीक है यहां क्या बचा 9 9 में से 5 गया 4 ऐसे ही है 9 बचा 9 में 6 गया 3 यहां से बोरो ले लिया तो यहां क्या बचा 5 5 में से 5 गया 0 तो हमारे पास क्या आ जाता 3420 ठीक है अभी के लिए हम इतने ही question करेंगे आगे हम next class में solve करेंगे Thanks